नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। दिल्ली में हुए शराब घोटाला मामले में पूर्व उप मुख्यमंत्री manish sisodia को मंगलवार को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया। पूर्व शिक्षा मंत्री manish sisodia की उस याचिका पर ईडी को नोटिस जारी किया गया था, जिसमें राउज एवेन्यू कोर्ट से चिकित्सा और अन्य घर खर्चों के लिए बैंक खाते से कुछ पैसे निकालने की अनुमति मांगी गई थी। आपको बता दें, manish sisodia की पत्नी बीमार हैं, जिनके इलाज के लिए manish sisodia ने फ्रीज खातों को सामान्य करने की गुहार लगाई है, जिससे वो पत्नी का इलाज करा सके। मंगलवार को सुनवाई के दौरान कोर्ट ने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई को बाकी आरोपियों को दस्तावेज मुहैया कराने के निर्देश दिए थे। manish sisodia ने कोर्ट को कहा था कि उनकी पत्नी की तबीयत खराब है और उनका अस्पताल में इलाज जारी है। उनके इलाज के लिए और घर खर्च के लिए पैसे की जरूरत है, लेकिन ईडी ने उनका बैंक अकाउंट फ्रीज किया हुआ है, जिसके चलते पैसे निकाल नहीं पा, पा रहे हैं। उन्होंने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि ऐसे में पत्नी की बीमारी और घर खर्च के लिए पैसे देने में वो असमर्थ हैं। वहीं शराब नीति घोटाला मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट में अगले सुनवाई 20 सितंबर को होगी। मंगलवार को सुनवाई के दौरान सप्लीमेंट्री चार्जशीट की कॉपी जांच अधिकारी को सभी आरोपियों के वकील को देने के लिए कोर्ट ने कहा है। कोर्ट ने सीबीआई के वकील को कहा है कि आप सीसीटीवी फुटेज की मुहैया कराएं। manish sisodia मामले में अगली सुनवाई अब 20 सितंबर को होगी। आपको बता दें कि पिछले दिनों दिल्ली के सीएम arvindkejriwal ने अपने जन्मदिन पर कहा था कि उन्हें manish sisodia की कमी खल रही है। शराब घोटाले की जांच सीबीआई और ईडी दोनों कर रहे हैं, जहां सीबीआई शराब नीति में अनियमितता और भ्रष्टाचार को लेकर जांच कर रही है, वहीं ईडी मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से जांच कर रही है। आपको बता दें, अभी हाल ही में आम आदमी पार्टी लगातार दिल्ली विधानसभा को लेकर के चर्चा में थी, यानी कि, आ, दिल्ली सेवा बिल को लेकर के यहाँ पर चर्चा लगातार की जा रही थी और ख़ास तौर पर यह कहा जा रहा था कि जिस तरीके से, आ, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने अ, बहुमत का आंकड़ा पार करते हुए संसद में ये बातें कही, तो साफ तौर पर यहाँ पर जिस तरीके से, अ, लगातार arvindkejriwal को लेकर के ये अटकलें लगाई जा रही थी कि दिल्ली विधानसभा में जो है उनकी जीत होगी, लेकिन दिल्ली विधानसभा में भी अभी तक भी दिल्ली सेवा बिल को लेकर चर्चाएं लगातार जारी हैं। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9।